अभनपूर एम्स के डॉक्टरों की सम्वेदा हींता के चलते अभनपूर के एक मरीज को अपनी जान देने के लिए मजबूर होना पड़ा दरसल अभनपूर के जौंदा गाउं के रहने वाला किशन एक साल पहले पेट दर्द से परिशान था उसके पेट में मवाद भरा हुआ था राइपूर एम्स उसका इलाज हुआ डॉक्टरों ने मवाद निकाल कर उसके पेट में दो पाइप लगाई साल भर तक ठीक रहने के बाद पिछले कुछ दिनों से उसके पेट में फिर्ट से दर्द शुरू हो गया था परिशन उसे लेकर एम्स के इमर्चन से वाट पहुचे जहां डॉक्टरों ने उसे भरती करना तो दूर उसके इलाज तक नहीं किया जबकि मरीच दर्द से बेहाल था मरीच की भरती की उम्मीद में परिशन पास ही धर्मशाला में रुके लेकिन दो दिन बीच जाने पर भी जब इलाज शुरू नहीं हुआ तो बीती राद दर्द से परशान किसन ने खुद को फासी लगा ली मिर्ता की चार जवान बेटिया हैं राइपुर एम्स के डॉक्टरों की समेदन हींता की चलते इन बेटियों के सिर पर सिर से पिता का साया हड़ गया है भी उर्भात्रों के लगत ब्लबाएक सती है वज़ मुद्पती है खरण हो गया है क्ष़ लाज के लिए एम्सा हस्पीतर लेगे रहे हैं लेकिन वहाना इलाज नहीं होई स्विमार को गए तो मैं बताया कि बहुत दर्द से प्रसान है ऐसे करके फिर उप पाइपडल है उसमें भी बहुत सारा दर्द है और पेट फूल रहा करके बोलें फिर भी बोले कि आज नहीं होगा गुरुदारक सामने एक किरायक मकान देना वहीं ओला रखें और रात भर के लिए वहां छोड़ें तो रात में फिर दर्द फिर एकदम दर्द नाम से न और फिर सुसाइब कर दिस